Good evening everyone. Gold gold gold, ये तो आपने सुना ही होगा अपने माँ बाप से, अपने पेरेंट्स से, you know, and किसी और के मुंह से भी सुना होगा। हस्बैंड वाइफ भी आपस में बोलते रहते हैं कि यार तेरे को क्या चाहिए, हस्बैंड बोलता है तो वाइफ बोलते हैं मेरे को साड़ी चाहिए, तो साड़ी छोड़ो, एक साल में क्या करो, गोल्ड दे दो, बीवी भी खुश और अपना investment का <laughs> investment भी, राइट। तो ये लाइनें आपने काफ़ी सुनी होगी दोस्तों, बड़ी आइकनिक लाइन है, इंडिया में हमेशा बोली जाती है, ठीक है ना। सोना खरीद लो, लॉकर में रख लो, ठीक है, जब चाहे पहन लो और जब चाहे खोल के लॉकर में रख लो, उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है। तो वो तो होता है दोस्तों फिजिकल फॉर्म। अब क्रूड ऑयल में जो लोग ट्रेडिंग करते, गोल्ड में जो ट्रेडिंग करते हैं दोस्तों, ठीक है ना, अब अभी जो मार्केट है दोस्तों, राइट, अभी जो मार्केट है वो क्या गोल्ड के लिए सही है या गोल्ड के लिए सही नहीं है, ठीक है ना। अगर गोल्ड को किस लेवल पे खरीदा जा सकता है, किस लेवल पे बेचा जा सकता है, आगे शॉर्ट टर्म में गोल्ड के क्या टारगेट्स रहेंगे, गोल्ड में क्या ब्रेकिंग न्यूज आई है इंटरनेशनल मार्केट में, इंडियन मार्केट में, उनके बारे में डिटेल एनालिसिस करेंगे दोस्तों। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता देता हूं दोस्तों, ये मेरा चैनल है अजय ब्लॉग लवर्स, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके दोस्तों, सब्सक्राइब करने के बाद घंटी जरूर दबाना, इस तरह की घंटी दिखेगी आपको सब्सक्राइब के बाद, वहां पे वहां पे जैसे क्लिक करोगे सेलेक्ट ऑल का ऑप्शन आएगा, वो आपको क्लिक करना है, तभी आपको ऐसे सारे अपडेट्स मिलेंगे। और हाँ, अगर जो गोल्ड में ट्रेड करने वाले हैं, अगर क्रूड ऑयल नेचुरल गैस में भी ट्रेड करते हैं, तो दोस्तों मैंने यहाँ काफी ढेरों सारे वीडियो बनाए क्रूड ऑयल नेचुरल गैस पे, कम से कम 60 से 80 वीडियोस हैं और हर एक वीडियो 1 करोड़ रुपए का। आप जाके पूरा वीडियो देखें, आपको समझ आ जाएगा। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि क्रूड ऑयल में न्यूज़ क्या क्या दोस्तों। तो सबसे पहले तो न्यूज़ आपने ये देखी होगी दोस्तों, ठीक है ना। अगर आप इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि जो यूएस डॉलर है, ठीक है ना, देखो जब डॉलर ऊपर जाता है दोस्तों तो इंडिया का जो गोल्ड मार्केट है वो नीचे जाता है, ठीक है ना। क्योंकि देखो क्या होता है ना दोस्तों, जो चीज़ हम इंपोर्ट करते हैं, अगर हम इंपोर्ट करना कम कर दें, ठीक है ना, गोल्ड का इंपोर्ट कम कर दें, गोल्ड का एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं, तो हमारी एक कंडीशन रिवर्स हो जाएगी। आप समझ रहे हैं मेरी चीज़? देखो तो कहने का मतलब ये दोस्तों कि जब भी हम कुछ ऐसी चीज़ करते हैं जहाँ पे हमको इंपोर्ट कम और एक्सपोर्ट ज़्यादा करना पड़े, तो उसको हम टेक्निकल भाषा में, मुझे जियोपॉलिटिक्स का बहुत अच्छा नॉलेज है दोस्तों, मुझे काफ़ी इंटरेस्ट भी है, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। अगर ऐसा होता है उसको बोलते हैं हम ट्रेड डेफिसिट। अब जैसे क्रूड ऑयल है, क्रूड ऑयल में आप इंडिया इतना क्यों फंसा हुआ है, क्रूड ऑयल क्यों रशिया से क्रूड ऑयल खरीद रहा है? क्योंकि हमारा वहाँ पे बहुत बड़ा ट्रेड डेफिसिट है गाइस। हम यू पूरा ऑयल का मार्केट हमारा इंपोर्ट पे है, हम उसको इंपोर्ट करते हैं। अब मैं अगर बताऊं, वही जो माल हम इंपोर्ट कर रहे हैं, एक तो डॉलर 80 में है, ठीक है, प्लस क्रूड ऑयल की प्राइसेस ऊपर है। आप सोच सकते हैं कि कितना इंपैक्ट पड़ता है हमारी इकोनॉमी, कितना पैसा हमें एक्स्ट्रा खर्चना पड़ता है। वही चीज़ दोस्तों, जब हम कोई भी ट्रेड डेफिसिट उसको बोलते हैं, जैसे अगर मैंने 100 रुपए का माल एक्सपोर्ट किया दूसरी कंट्रीज में, लेकिन हमने इंपोर्ट किया सिर्फ 50 रुपए का माल, तो हमारा ट्रेड डेफिसिट कितना हो गया, 50 रुपए का। आप समझ रहे हैं? तो ये जो गोल्ड, क्रूड ऑयल, ये सब ट्रेड डेफिसिट वाले आ, जो सेक्टर्स में आते हैं, लाइक गोल्ड है, गोल्ड का अगर हम कोई इंपोर्ट कर रहे हैं, अब मुझे बताइए अगर आप गोल्ड बाहर से खरीदोगे तो पहले तो उस पर इंटरनेशनल मार्केट में जब भी हम गोल्ड खरीदते हैं हमको तो डॉलर में मिलता है, डॉलर में पे करना पड़ता है ना, तो हम डॉलर में पे करेंगे। जहां पहले 70 रुपये का एक डॉलर हुआ करता था, आज वो 80 रुपये का, तो हमको एक ही उसी चीज़ के जहां 70 रुपये देने पड़ते थे, 80 रुपये देने पड़ रहे हैं। प्लस Plus on top of that जो गोल्ड इंपोर्ट हम जो करेंगे दोस्तों, ठीक है ना, अभी उसमें क्या काफ़ी सारा जियोपॉलिटिकल इश्यूज चल रहा है, क्योंकि हम जिस कंपनी जिस कंट्री से डील कर रहे हैं वहाँ हर कंट्री में इन्फ्लेशन है, इंडिया को छोड़, इंडिया में भी इन्फ्लेशन है बट दूसरी कंट्रीज में ज़्यादा है। तो वहाँ से अगर हम गोल्ड इंपोर्ट करते हैं तो वो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टैक्सेस वगैरह बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा करते हैं, राइट। तो दोस्तों यही एक चीज़ है जो हमारे गोल्ड के मार्केट को इम्पैक्ट कर रही है दोस्तों, राइट। तो ये चीज़ सिर्फ this is one of the reason, that is one of the small reasons, right. ये कोई बिग रीजंस नहीं है। लेकिन आप देखिए, आप न्यूज़ बता देता हूँ आपको, gold drops below one thousand seven hundred twenty dollar despite falling US yields. Gold reversed its direction and dropped below 7,000 after having touched its highest level over a week near, nevertheless the benchmark, ठीक है ना। तो अभी भी दोस्तों देखो एक न्यूज़ आई है, अगर आपको ये पता होगा, आ, मैं आपको एक न्यूज़ बता देता हूँ, ये वाली, ठीक है ना। Rate hikes bets, gold gain as dollar dip offset some pressure from rate hike beats, right. जैसी रेट हाइक आएगी डॉलर का क्या रहेगा, उसकी वजह से गोल्ड में एक उछाल आया है, ठीक है ना। तो दोस्तों अब ये जो न्यूज़ है, मैं आज की न्यूज़ पर ज़्यादा फोकस कर नहीं रहा हूँ, क्योंकि देखो दोस्तों कल कोई और न्यूज़ आ सकती है, फिर मैं उस पर एक वीडियो बनाने वाला हूँ। लेकिन ये आपको बताना ज़रूरी था कि अभी जियोपॉलिटिक्स में चल क्या रहा है, उसका गोल्ड पे क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आपको वन डे के चार्ट बताऊंगा, वन वीक के चार्ट देखूंगा, वन मंथ के चार्ट देखूंगा, वन ईयर तक के। या तो हम भले मंडे को ट्रेड करें या शॉर्ट टर्म में, मेरा रहता है वन डे से वन ईयर का चार्ट देखना, तो मैं यहाँ पे देख के आपको एनालिसिस करके बताऊंगा दोस्तों, ठीक है ना। तो वन डे का चार्ट अगर हम देखें दोस्तों, तो ठीक है ना, एक थोड़ा सा एक मूव आया है यहाँ पे, थोड़ा सा एक अप मूव आया, आपने देखा है यहाँ पे कितना ड्रॉप हुआ है, लेकिन जैसी वो हाइक वाली न्यूज आई है फेड की, यहाँ से देखिए, ठीक है ना, तो ये एक मोमेंटम बना है। मुझे लग रहा है कि अगर आप डेली बेसिस का बताएं तो एक मोमेंटम लगा है, लेकिन हम वन वीक का भी देख लेते हैं। जो वन वीक का है वो भी मुझे ऐसा कुछ मोमेंटम लगा है, लेकिन ऐसा कुछ खास वो नहीं लगा है, बाइंग रेंज में ही है अभी भी, ठीक है ना। थ्री मंथ का चार्ट देख लेते हैं दोस्तों, तीन महीने का जो चार्ट है वो भी एक बाइंग रेंज ही बना रहा है, राइट। सिक्स मंथ का चार्ट भी I think it's a buying range, however there was there are resistance, यहाँ पे मुझे रेजिस्टेंस काफ़ी सारे दिख रहे हैं, लेकिन फिर भी मैं इसको बाइंग जोन ही मानूंगा दोस्तों। वन ईयर का चार्ट देख लेते हैं, I still say like it's a buying zone. Five year का चार्ट मैं देखता नहीं हूँ, बट यहाँ देख लेते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों जो गोल्ड की रेट वैसे ही बहुत आगे बढ़ गई है, राइट। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पे और आगे बढ़ेगी? देखो चार्ट यही कह रहा है दोस्तों कि मुझे लग रहा है कि यहाँ से फिर से आपको मैं लेवल बता देता हूँ, वन वीक के जो लेवल्स हैं दोस्तों, अगर देखिए मैं फिबोनाची सीरीज का मैं बहुत ज़्यादा फ़ैन हूँ दोस्तों, मैं हमेशा टारगेट सिर्फ फिबोनाची मेरा पाँच परसेंट रहता है दोस्तों, लेकिन उसके बाद मेरे काफ़ी सारी दूसरी चीज़ें रहती है जो मैं यहाँ बताना नहीं चाहूँगा, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है ना। वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं एंड uh, ठीक है ना दोस्तों, वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं, पचास हज़ार सात सौ, ठीक है ना, एक सौ इकहत्तर, हाँ तीन मंथ का चार्ट देख लेते हैं दोस्तों। तो गाइस मुझे ऐसा यहाँ से क्लियर कट बाय ही लग रहा है और मैं आपको टारगेट्स बता देता हूँ। देखो इसमें ज़्यादा कुछ हलचल तो आपको पता है कि ज़्यादा होती नहीं है। मैं अगर वन वीक का चार्ट भी देखूँ तो देखिए आप, हालांकि यहाँ से काफ़ी अच्छा गया है ये नीचे पचास हज़ार चार सौ, ओके, बट मुझे लग रहा है दोस्तों यहाँ से पचास हज़ार सात सौ पचास के टारगेट आपको ईजिली अचीव होते दिखेंगे, ठीक है ना। ये मिनिमम टारगेट है, ठीक है। उसके बाद आपको आने वाले दिनों में मुझे लग रहा है कि वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं। तो शॉर्ट टर्म में दोस्तों मुझे लग रहा है कि आपको ये आ, हम्म, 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 ठीक है, तो मुझे लग रहा है दोस्तों पचास हज़ार सात सौ पचास तो मुझे इजीली अचीव होते दिख रहा है। और अगर पचास हज़ार सात सौ पचास क्रॉस करता है दोस्तों तो मुझे लग रहा है कि ये इक्यावन हज़ार के आसपास बहुत जल्दी आने के इसके चांसेस है दोस्तों, राइट। काफ़ी कुछ चांसेस हैं इक्यावन हज़ार, not exactly इक्यावन हज़ार, I would say like पचास हज़ार नौ सौ पचास मुझे दिख रहा है दोस्तों। मैं तीन मंथ का चार्ट देख लेता हूँ एक बार ताकि आपको एकदम कंफर्म कर दूं मैं, राइट। ठीक है दोस्तों, ये इसकी जो स्पाइक है टोस एंड बॉटम्स पचास हज़ार, okay okay yes okay. So मैं आपको मैक्रो लेवल्स भी दे देता हूँ। देखो पचास हज़ार सात सौ पचास, पचास हज़ार सात सौ पचास से पचास हज़ार आठ सौ का रेंज तो मुझे क्वाइट क्लियर दिख रहा है। और अगर पचास हज़ार आठ सौ पचास का अगर ये ब्रेक करता है दोस्तों तो फिर आपको इक्यावन हज़ार रुपये के ऊपर से टारगेट्स देखने को मिलेंगे दोस्तों। तो गोल्ड में मेरी राय यही है कि दोस्तों बाई बना के चलिए। शॉर्ट टर्म में मुझे लगता है कि <clears throat> आपको फ़ायदा ही फ़ायदा रहेगा, क्योंकि ये देखो काफ़ी नीचे आया है। अगर मैं तीन महीने का चार्ट देखूँ तो आपको दिख रहा है फिफ्टी टू थाउजेंड से, तो मुझे लग रहा है कि ये वापस से एटलीस्ट फिफ्टी वन थाउजेंड को तो डेफिनेटली क्रॉस करेगा अगर वापस से कोई डिप आना है तो, ठीक है ना। <clears throat> अब मैं सिक्स मंथ का चार्ट देख के बता देता हूँ दोस्तों। तो मुझे यहाँ काफ़ी दोस्तों उछाल दिखने को मिल रहा है। मुझे लगता है कि यहाँ पे एक क्लियर शॉट बाई है फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पे, डेफिनेट बाय है, आपको बाय करना चाहिए। फिर अपने हिसाब से, जैसा कि मैं हमेशा मैंने क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस पे जो इतने वीडियोस बनाए मैं उनमें हमेशा एक चीज़ बोलता हूँ दोस्तों, आप एस आई पी में इन्वेस्ट करिए, ठीक है ना। अगर आपके पास जितना भी पैसा दोस्तों, पैसा दोस्तों चीज़ चाहिए होता है, क्रूड ऑयल में भी बहुत चाहिए, नेचुरल गैस में भी बहुत चाहिए, यहाँ पे भी बहुत चाहिए दोस्तों। आपको पैसा चाहिए अच्छा खासा, वो पैसा अगर आप एस आई पी में लगाएंगे, एवरेज करते जाएंगे तो आपको कभी लॉस नहीं होगा दोस्तों, हमेशा आप प्रॉफिट में रहेंगे। लेकिन अगर आपको एक एंटिसिपेटेड टारगेट है आपका, जैसे मैं शॉर्ट टर्म में बड़ा कन्विंस हूँ कि ये फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर जाएगा, आसपास जाएगा, राइट, मैं बड़ा कन्विंस हूँ, ठीक है ना। मुझे पता है कि within one to one one days to one week ये around fifty one thousand two hundred जाएगा। अब अगर कल को नीचे भी चला जाता है ये, so I will do S I P. लेकिन आपको नॉलेज होना चाहिए, आपको ये नॉलेज प्रॉपर होना चाहिए कि क्यों जाएगा, चार्ट क्या कह रहा है, न्यूज़ क्या कह रही है, उन सबका नॉलेज होना चाहिए। उसके बाद आप ऐसे भी करिए। अभी मान लो कल मैंने ये मैंने बोला बाय के लिए, कल ये मान लो फिफ्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड पे चला गया, तो मैं डेफिनेटली I buy again, Because I know that it is going to be cross 51,000 soon, right? तो ये टैक्टिक्स आपको दोस्तों अपनानी पड़ेगी, ठीक है ना। अगर आपको इन कमोडिटीज़ में ट्रेड करना है, gold, natural gas and crude oils. So guys, आशा करता हूँ कि आपको वीडियो समझ आया होगा। यहाँ पे जो भी मैंने आपको व्यूज़ शेयर किए हैं दोस्तों, वो सिर्फ मेरे व्यूज़ हैं, because I am not a certified advisor, I am not a certified SEBI advisors, ठीक है ना। तो ये एक डिस्क्लेमर है दोस्तों, आप अपना जो भी इन्वेस्ट करें, जो भी ट्रेड करें, खुद अपने एनालिसिस पे करें या अपने financial adviser से कंसल्ट करके करें, ठीक है ना। तो मेरे सिर्फ आप फीडबैक ले सकते हैं, मेरा ओपिनियन ले सकते हैं और उस ओपिनियन के बेस पे आप अपनी research करके आप ट्रेड करिए दोस्तों। तो आशा करता हूँ कोई वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों गोल्ड पे। और अगर आप natural gas and crude oil पे भी ट्रेड करते हैं तो मेरे दूसरे सारे वीडियोस देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सेलेक्ट ऑल करना ना भूलें। इसी तरह आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। So this is Ajay and signing off.